Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे distribution of minerals in India. पिछले वीडियो में टाइप्स ऑफ मिनरल्स को समझा, तो टाइप्स ऑफ मिनरल्स में हमने metallic, non metallic, ferrous, non ferrous, fuel mineral, ये सारा सब कुछ समझ लिया। अब जो टॉपिक है ना आपके सामने वो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि मिनरल्स तो है देश में, ठीक है, अबेंडेंस में आपको मिनरल्स देखने को मिलेंगे, खूब सारे हैं। अब ये किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है, बेसिकली हम वही चीज इस वीडियो में जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। क्लियर हुआ? थीम समझ में आई? देखो आधा काम हमारा हो जाता है जहाँ हम, अ, जो टाइटल रहता है टॉपिक का उसे अगर समझ ले अच्छे से तो हमारा आधा काम समझ में आ जाता है। तो अब आपको बेसिकली मोटा माटी पिक्चर समझ में आ गई होगी कि किस तरह से मिनरल्स डिस्ट्रीब्यूटेड है, वो हम पढ़ेंगे, समझेंगे। तो किस तरह से मिनरल्स डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो मिनरल्स आर अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड, ठीक है, एक शब्द में आंसर क्लियर हो सकता है, मिनरल्स आर अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड। और वो जो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है वो कहां है, कैसा है, वो सारा सब कुछ डिटेल में आगे बढ़ते हैं, ठीक है। उससे पहले अपडेट ये है कि टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी है, जहां से आप टेलीग्राम चैनल पे कनेक्ट कर सकते हैं, आपको सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे कि कब कौन सा सेशन आने वाला है। साथ ही साथ ये रहा Unacademy ऐप, Unacademy ऐप जरूर से डाउनलोड कीजिए, जहां पर आप बहुत सा-, बहुत सारे फीचर्स एक्सप्लोर कर सकते हैं। जैसे आप नोट्स यहां पर फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, स्पेशल क्लासेस होती है जहां हम इंटरेक्ट कर सकते हैं, डाउट क्लियर हो सकते हैं आपके। साथ ही साथ और भी मल्टीपल फीचर्स है जैसे क्विज, स्कॉलरशिप, एग्जाम्स, इन सभी फीचर्स को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं using the code DIGRAJ Digraj. Clear? अब आगे बढ़ते हैं। तो मिनरल्स जो है ना, most of the metallic minerals in India occur in the peninsula plateau region in the old crystalline rocks, ठीक है। तो मोस्ट ऑफ द टाइम आपको क्या देखने को मिलेगा, जैसे हम पढ़ते भी थे जब इंडियन Geography को आपने छोटी क्लासेस में भी पढ़ा है, तो क्या बोलते हैं कि पेनिनसुला प्लेट्यू जो है, ठीक है, ये जो पेनिनसुला प्लेट्यू है, it is considered as the store house of wealth, uh, store house of minerals, ठीक है, स्टोर हाउस ऑफ वेल्थ भी कह सकते हो, क्यों? क्योंकि मिनरल्स से ही वेल्थ बनती है। तो इस पूरे पेनिनसुला प्लेटू में बहुत सारे मिनरल्स हैं, ठीक है। तो ये जो ओल्ड क्रिस्टलाइन रॉक्स है पेनिनसुला प्लेटू की, यहां पर आपको मल्टीपल रॉक्स देखने को मिलेंगी। मल्टीपल रॉक्स में आपको क्या देखने को मिलेगा, मल्टीपल टाइप्स ऑफ मिनरल्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। Over 97% of coal reserves occur in the valleys of Damodar, Son, Mahanadi and Godavari. ये पॉइंट समझो, दामोदर, ठीक है, दामोदर, सोन, ठीक है, कौन कौन सी रिवर्स है, दामोदर, सोन, महानदी, गोदावरी। तो ये वाला जो पूरा सेगमेंट है, ठीक है, छोटा नागपुर प्लेटू का भी हम क्या कह सकते हैं, मतलब मेजर एरिया छोटा नागपुर प्लेटू में ही कवर हो रहा है। तो ये जो पूरा का पूरा रिवर वैलीज है, इन रिवर वैलीज वाले एरिया में यहाँ पे जितने भी प्लेटू है, यहाँ पे जो भी लैंडफॉर्म है, ठीक है, it is rich in minerals, ठीक है, मिनरल डिपॉजिट में बहुत ज्यादा यहाँ पे मिनरल डिपॉजिट आपको देखने को मिल जाएंगे। क्लियर हुआ? Petroleum reserves are located in the sedimentary basins of Assam, Gujarat, Mumbai High, uh, that is offshore region in the Arabian Sea. अब क्या है, पेट्रोलियम डिपॉजिट्स की बात करें तो जैसे आसाम वाला जो यहाँ पे सेडिमेंट्री बेसिन आपको देखने को मिल रहा है, ओल्डेस्ट ऑयल फील्ड से हमने आसाम वगैरह वाला रीजन में डिस्कवर की थी। साथ ही साथ क्या है, गुजरात में जैसे आप देखोगे नाहरकटिया हो गया, अंकलेश्वर हो गया, इधर आ जाओगे किधर समुद्र में तो आपको ऑफशोर ऑयल बेसिन्स देखने को मिल जाएंगे। ऑफशोर मतलब क्या होता है कि जो समुद्र के अंदर है, ठीक है, समुद्र के अंदर जहां पे ऑयल ड्रिलिंग की जाती है, तो जैसे मुंबई हाई हो गया, बेसिन हो गया, ठीक है, ये सारा। तो अब फिर क्या है, आप जैसे देखेंगे new reserves have been located in Krishna Godavari and Kaveri basin. अगर आप ऑयल और इनकी बात करें तो ये आपको कृष्णा गोदावरी बेसिन, जो कृष्णा रिवर का गोदावरी रिवर का जो बेसिन है, यहां पे भी आपको मिनरल्स और ऑयल, ऑयल और एनर्जी मिनरल्स, मतलब एनर्जी मिनरल्स और मेटालिक नॉन मेटालिक मिनरल्स, सभी तरह के मिनरल्स आपको इन एरियाज में देखने को मिल जाएंगे। Most of the major mineral resources occur to the east of the line linking Mangaluru Kanpur, ठीक है। मैंगलुरु कानपुर की अगर हम बात करें तो इधर ईस्ट, इसके ईस्ट में आपको अधिकतर क्या देखने को मिलेंगे, मिनरल्स देखने को मिलेंगे। वेस्टर्न पार्ट जो है, नॉर्थ इंडिया जो है, तो नॉर्थ इंडिया और ये यहाँ पे, ठीक है, ये वाली जो लाइन है ना, ऐसे डिवाइड कर दो अगर कंट्री को, तो कानपुर से ऐसे, ठीक है, ऐसे अगर डिवाइड कर दो कंट्री को, तो इसका जो ईस्ट वाला पार्ट है, तो अधिकतर मिनरल्स आपको इधर देखने को मिलेंगे। इधर की तरफ मिनरल्स की कमी है थोड़ी सी। कारण तो जैसे आपको पता है कि नदर्न इंडिया जो है, तो नदर्न इंडिया में नदर्न प्लेन वाला जो पार्ट है, नदर्न प्लेन जो है वो किससे बना हुआ है, नदर्न प्लेन जो बेसिकली बना हुआ है सेडिमेंट डिपॉजिट्स वगैरह इन सारी चीजों से, ठीक है। तो यहाँ पे एलुवियल डिपॉजिट्स है, तो उतना इकोनॉमिकली वायबल मिनरल्स यहाँ नहीं मिलेंगे, जो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था। समझ में आया? तो बेसिकली जो पॉइंट है, how are the minerals distributed in, in our country, तो मिनरल्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड अनइवनली। वो जो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसा है वो मैंने आपको समझाया। अब अगर आगे बढ़ते हैं तो minerals are generally concentrated in three broad belts in India. Minerals तीन ब्रॉड बेल्ट्स में कंसंट्रेटेड हैं। ये तीन ब्रॉड बेल्ट्स कौन कौन से हैं, ठीक है। Minerals are generally concentrated in three broad belts in India. There are, uh, uh, क्या है, there may be some sporadic occurrences here and there in isolated pockets. These belts are given below. तो minerals most of the time आपको तीन ब्रॉड बेल्ट में देखने को मिलेंगे। वो तीनों ब्रॉड बेल्ट ये लिखे हैं आपके सामने, north eastern plateau region, south western plateau region, the north west region, ठीक है। तो तीन ब्रॉड बेल्ट्स हैं, यहाँ पे आपको मिनरल्स देखने को बहुत आसानी से मिलेंगे। इसके अलावा क्या है, इसके अलावा जो स्पोरेडिक अकरेंस की बात कर रहे हैं कि मतलब छुटपुट छुटपुट में आपको कंट्री के और दूसरे दूसरे पार्ट्स में भी मिनरल्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो अगर यहां से शुरू करें हम नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू रीजन, देखो अब आपको क्या करना है ना, हर चीज आपको विजुअलाइज करना होगी। नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, तो ये क्या हो गया, नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू रीजन। अब ये यहां चले जाओगे नॉर्थ ईस्ट में तो ये तो स्टेट्स हो गए। नॉर्थ ईस्ट में जो प्लेटू है हमारे, छोटा नागपुर प्लेटू की जो बात कर रहे हैं वो वाला हो गया। जैसे वही बात करें साउथ वेस्टर्न प्लेटू रीजन, तो साउथ वेस्टर्न क्या हो जाएगा, साउथ में आ गए, साउथ का वेस्ट, तो साउथ वेस्टर्न प्लेटू रीजन दूसरा रीजन ये हो गया, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका वन, ये क्या हो गया आपका टू। अब एक और पॉइंट क्या लिखा है, द नॉर्थ वेस्टर्न रीजन। अब नॉर्थ वेस्ट मतलब ये नॉर्थ में चले गए, वेस्ट इधर चले गए, तो ये नॉर्थ वेस्टर्न जो है ये आपका नॉर्थ वेस्टर्न क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। तो इस तरह से ये तीन ब्रॉड रीजन्स है, ठीक है। इन तीन ब्रॉड रीजन्स के अलावा भी कंट्री में कहीं कहीं छुटपुट छुटपुट आपको स्पोरेडिक अकरेंस ऑफ, स्पोरेडिक मतलब वही होता है कि छुटपुट छुटपुट, ठीक है, छुटपुट छुटपुट आपको क्या देखने को मिल जाएंगे, मिनरल्स का अकरेंस देखने को मिल जाएगा। चलिए अब इन पे फोकस करें एक एक करके।
कहानी समझना, क्या कहानी है। नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू रीजन की बात करें तो the north eastern plateau region, this belt covers Chota Nagpur, Jharkhand, ठीक है, Odisha plateau, West Bengal and parts of Chhattisgarh. ये वाला जो रीजन है नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू रीजन, तो इसमें क्या जाएगा, नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू रीजन में ये छोटा नागपुर प्लेटू, झारखंड, ठीक है, छत्तीसगढ़, ये वाला जो रीजन है पूरा, ठीक है, and this is the most important region when we are talking about minerals, occurrence of minerals, distribution of minerals. Minerals distribution की बात की जाए तो ये वाला जो रीजन है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है देश में, ठीक है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। It has variety of minerals, ठीक है, with iron ore, manganese, bauxite, mica. तो यहाँ पे आपको डाइवर्स मिनरल्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे क्या है, माइका माइंस ऑफ बालाघाट से लगा के, ठीक है, उड़ीसा, छत्तीस, झारखंड की कोल, आयरन प्रोड्यूसिंग माइंस जो होगी, तो यहाँ पे आपको मल्टीपल मिनरल्स, ठीक है, अबेंडेंस में इस वाले रीजन में, पहले वाले रीजन में देखने को मिल जाएंगे। समझ में आया? पहले वाले रीजन में आपको मल्टीपल मिनरल्स देखने को मिल जाएंगे। समझ में आया? दूसरी चीज क्या है, दूसरा है साउथ वेस्टर्न प्लेटू रीजन। अब नीचे की तरफ आओगे तो ये जो डेक्कन प्लेटू का साउथ वेस्टर्न वाला पार्ट है, यहां पे आप देखेंगे तो यहां पे भी आपको क्या है, ह्यूज डिपॉजिट ऑफ मिनरल्स देखने को मिलेंगे। उतने डाइवर्स मिनरल्स नहीं है जितने पहले केस में देखे थे आपने, नॉर्थ ईस्टर्न वाले केस में जितने देखे थे ना, नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू रीजन में उतने डाइवर्स मिनरल्स नहीं मिलेंगे, लेकिन फिर भी मिनरल्स डिपॉजिट, mineral डिपॉजिट जो है यहाँ पे आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। तो this belt extends over Karnataka, Goa, continuous Tamil Nadu upland, ठीक है, कॉन्टिजियस तमिलनाडु अपलैंड्स एंड केरला। तो मतलब ये वाला पूरा, ठीक है, महाराष्ट्र, अ, कह सकते हैं क्या, कर्नाटका, महाराष्ट्र, गोवा, तमिलनाडु, केरला, ये वाला जो पार्ट है, तो ये वाले पार्ट में आपको क्या देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, अ, ये वाले पार्ट को हम साउथ वेस्टर्न प्लेटू रीजन कहेंगे, ठीक है, contiguous Tamil Nadu uplands and Kerala. This belt is rich in ferrous metals and bauxite. Ferrous और बॉक्साइट में बहुत डिपॉजिट मिल जाएंगे। फेरस में क्या जाएगा, जैसे आयरन ओर, तो अब आप आयरन ओर की बात करोगे, यहाँ पे कुद्रेमुख आयरन ओर, ठीक है, कुद्रेमुख आयरन ओर है, फिर ऊपर चले जाओगे मारमागांव पोर्ट के पास में गोवा वगैरह, नोआमुंडी, ठीक है, तो ये सारे मिनरल, ये सारे माइंस जो है आपको, ठीक है, अ, विजयनगर हो गया, तो ये सारे, अ, माइनिंग एरियाज आपको इस बेल्ट में देखने को मिल जाएंगे, साउथ वेस्टर्न प्लेटू रीजन वाले बेल्ट में। This belt is rich in ferrous minerals and bauxite. Bauxite क्या है, तो बॉक्साइट से ही एल्यूमिनियम निकलता है, ठीक है, बॉक्साइट क्ले जो रहती है तो उसको प्रोसेस करके उससे एल्यूमिनियम निकाला जाता है। It also contains high grade iron ore, manganese and limestone. High grade iron ore ferrous में आ गया, ठीक है, मैंगनीज भी फेरस में आ गया, लाइमस्टोन जो है नॉन मेटालिक मिनरल है, ठीक है, लाइमस्टोन पत्थर एक तरह का। फिर क्या है, this belt lacks in coal deposits except Neyveli lignite, ठीक है। अब क्या है कि यहां पे कोल डिपॉजिट नहीं है, जो आपको नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू रीजन में कोल डिपॉजिट, कोल माइंस मिल रही थी ना बहुत सारी उड़ीसा में, झारखंड में, वो कोल डिपॉजिट यहां नहीं मिलेगा, सिर्फ कहां पे, तमिलनाडु में नेवेली है, ठीक है। तो नेवेली में आपको क्या देखने को मिलेगा, लिग्नाइट कोल देखने को मिल जाएगा। कोल की अलग-अलग क्वालिटी होती है, जैसे पीट होता है, लिग्नाइट होता है, एंथ्रासाइट होता है, बिटुमिन होता है, ठीक है। तो वैसे ही क्या देखेंगे आप कि कोल की जो लिग्नाइट क्वालिटी का कोल होता है ना, वो आपको यहाँ तमिलनाडु के नेवेली, अ, कह सकते हैं माइंस में देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा यहाँ कोल नहीं मिलता इधर ज्यादा, कोल ऊपर, ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू रीजन में। फिर क्या है, this belt does not, this belt does not have Diversified mineral deposits as the north eastern belt. ठीक है, ये जो बेल्ट होता है इस बेल्ट में उतना डाइवर्सिफाइड मतलब आपको बहुत ज्यादा डाइवर्स मिनरल्स नहीं देखने को मिलेंगे, जैसा मैंने बताया जो आपको कहां देखने को मिलते हैं, नॉर्थ ईस्टर्न प्लेटू रीजन में देखने को मिलते हैं। ठीक है, Kerala has deposits of monazite and thorium bauxite clay. ठीक है, अब ये मोनाजाइट और थोरियम जो है ना, तो इसी के चलते क्या है, ये एक तरह का क्या हो गया, fuel resources, non conventional fuel resource हो गया। तो यहां पे जैसे, अ, मोनाजाइट और थोरियम मिल जाएगा आपको केरला में कुछ क्वांटिटी में, उसके अलावा बॉक्साइट क्ले भी मिलती है जिससे एल्यूमिनियम बन जाता है। Goa has iron ore deposit. Goa में जैसे आप देखोगे तो मार्मागांव पोर्ट से बेसिकली बहुत ज्यादा आयरन ओर को एक्सपोर्ट भी किया जाता है, तो गोवा में आपको माइंस मिल जाएगी किसकी, आयरन ओर माइंस की। क्लियर हुआ? फिर क्या है, नॉर्थ वेस्टर्न रीजन। अब नॉर्थ वेस्टर्न रीजन की बात कर रहे हैं, समझना, नॉर्थ ये पूरा नॉर्थ है आपका, नॉर्थ के वेस्ट में जाओगे तो ये वाला पार्ट जो है, ये नॉर्थ वेस्टर्न रीजन जो है, अब इस नॉर्थ वेस्टर्न रीजन के बारे में पढ़ते हैं, चलो ठीक है। तो this belt extends along Aravalli in Rajasthan and parts of Gujarat and minerals are associated with Dharwar system of rocks. ठीक है, धारवाड़ सिस्टम ऑफ रॉक्स मतलब two, two point five million old rock. ठीक है, तो जो, अ, कह सकते हैं ये वाला, अ, क्योंकि ये वाला पार्ट जो है तो जैसे आप क्या देखते हैं पुराना पार्ट है ना, पुराना पार्ट भी है। क्लियर हुआ? तो यहां पे आप जिसे देखेंगे तो धारवाड़ सिस्टम ऑफ रॉक्स से कंसन-, अ, कनेक्टेड आपको बहुत सारे मिनरल्स मिलेंगे। This belt extend along Aravalli in Rajasthan, ये अरावली माउंटेन हो गया, ठीक है, and parts of Gujarat and minerals are associated with Dharwar system. ठीक है, तो गुजरात और यहां तक पूरा ये अरावली सिस्टम, ये वाला जो रीजन है, इसमें हम क्या कहेंगे, इसे हम थर्ड रीजन बना देंगे, नॉर्थ वेस्टर्न रीजन। ठीक है, नॉर्थ वेस्टर्न रीजन बना देंगे। Copper zinc have been major minerals. अब यहाँ पे स्पेसिफिकली जैसे मैं आपको बताता हूं, डेजर्ट एरिया में आपको कॉपर बहुत ज्यादा मिलेगा, जिंक मिलेगा, तो वही जैसे अजमेर हो गया, बेवार हो गया, खेतरी हो गया, ये सारी माइंस जो है ना, ये सारी माइंस आपको, इनका डिस्ट्रीब्यूशन जो है, इनका डिस्ट्रीब्यूशन हम आगे आने वाले Videos में पढ़ेंगे जब एक एक करके नॉन मेटालिक मिनरल्स उठाएंगे हम। ठीक है, मेटालिक मिनरल्स में जब नॉन फेरस मिनरल्स उठाएंगे हम, ठीक है, तो ये सबके डिस्ट्रीब्यूशन और अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे। तो वैसे ही क्या है, जो तीसरा रीजन है यहाँ पे जिंक, कॉपर, ये सारे मेजर मिनरल्स हो जाएंगे। Rajasthan is rich in building stones, that is sandstone, granite, marble. ठीक है, तो अब क्या होता है, राजस्थान में जैसे सैंडस्टोन हो गया, ग्रेनाइट हो गया, मार्बल हो गया, ये आसानी से मिल जाता है राजस्थान में। ठीक है, इसका डिपॉजिट है तो ये नॉन मेटालिक में ये मिनरल्स मिल गए हैं, समझ में आया। फिर क्या है, gypsum and fuller's earth deposit are also extensive. Gypsum की बात कर लो, फुलर्स अर्थ, ठीक है, इनकी बात कर लो, तो ये वाले मिनरल्स भी आपको इस रीजन में, नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में, ठीक है, नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में आपको अबेंडेंस में देखने को मिल जाएंगे। Dolomite and limestone, limestone provide raw material for cement industry. अब क्या है, लाइमस्टोन जो है, तो लाइमस्टोन जो है, लाइमस्टोन चूने का इस्तेमाल किया जाता है, डोलोमाइट हो गया, ठीक है, इसका इस्तेमाल किया जाता है सीमेंट इंडस्ट्री में। तो इस तरह से सीमेंट इंडस्ट्री का आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, एक्सटेंसिव, अ, मतलब सीमेंट इंडस्ट्री के लिए एक्सटेंसिवली फाउंड रॉ मटेरियल जो है वो आपको यहां मिल जाएगा इस रीजन में। फिर क्या है, Gujarat is known for petroleum deposits. Gujarat की अगर बात करें तो Gujarat is known for petroleum deposit, जैसे अंकलेश्वर हो गया, ठीक है, अंकलेश्वर की बात कर लो आप, कालोल हो गया, तो ये जो जगह है, ठीक है, ये जगह क्या है, गुजरात में पेट्रोलियम डिपॉजिट्स के लिए जानी जाती है। You may be knowing that, uh, Gujarat and Rajasthan both have rich sources of salt. अब सॉल्ट की बात करें तो सॉल्ट भी एक तरह का क्या है, Mineral ही है ना। तो सॉल्ट आपको गुजरात, क्योंकि कोस्ट लाइन है तो यहाँ पे गुजरात में क्या नमक बन जाएगा, देश का नमक। फिर उसके बाद में राजस्थान, आप सोच सकते हो सर राजस्थान में कहां से नमक बन जाएगा, राजस्थान में तो समुद्र भी नहीं है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जैसे सांभर लेक है, ध्यान आया, तो सांभर लेक क्या है, लार्जेस्ट सॉल्ट वाटर लेक है, तो वहां से नमक बना रहा है, ठीक। तो इस तरह से सॉल्ट भी एक Mineral है। तो ये नॉर्थ वेस्ट रीजन में ये सारे मिनरल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो तीन बेसिक रीजन जो थे, तीन कह सकते हैं इंपॉर्टेंट रीजन जो थे जो हमने समझे, तीनों कौन कौन से थे? North eastern plateau region, south western plateau region, north western region. तीनों का मैंने आपको एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे दिया है कि कहां कहां क्या क्या है, और डिटेल में हम आगे सब्सिक्वेंट Videos में पढ़ते चलेंगे, ठीक है, और डिटेल में आगे सब्सिक्वेंट Videos में पढ़ते चलेंगे। साथ ही साथ जो एक और पॉइंट है क्या कि कुछ स्पोरेडिक अकरेंसेस भी देखने को मिलती है मिनरल्स की, कि मिनरल्स क्या है चुटपुट में भी मिलते हैं देश में। वो चुटपुट में कैसे मिलते हैं मिनरल्स? तो the Himalayan belt is another mineral belt where copper, lead, zinc, cobalt and tungsten are known to occur, ठीक है। तो अगर आप जैसे यहां देखेंगे तो यहाँ पे क्या है कि हिमालयन बेल्ट जो है पूरा, ये हिमालयन बेल्ट जो है, तो यहाँ पे भी कुछ मिनरल्स मिल जाते हैं, जैसे लेड हो गया, जिंक हो गया, कोबाल्ट हो गया, कॉपर हो गया, टंगस्टन हो गया, ये सारे मिनरल्स, ठीक है। They occur both on eastern and western part. तो ईस्टर्न हिमालयाज में भी जैसे आप चले जाओगे तो भी आपको ये मिनरल्स मिल जाएंगे, वेस्टर्न हिमालयाज में भी मिल जाएंगे, ठीक है। Assam valley has mineral oil deposits. अब जैसे मैंने आसाम का बताया आपको क्या कि कंट्री की जो ओल्डेस्ट ऑयल फील्ड्स हैं, दिगबोई जिसका नाम है, ठीक है, वो दिगबोई आपको कहां मिलेगी? आसाम में मिलेगी, ठीक है, दिगबोई आपको आसाम में मिलेगी। आई गेस नहरकटिया आसाम में है, हम, अ, अंकलेश्वर कालोल वगैरह जो है वो गुजरात में है, नहरकटिया शायद यहीं पे आसाम में है। I am not exact about it, uh, exactly sure about it, लेकिन ऐसा ही कुछ है, ठीक है। अ, तो जैसे दिगबोई का तो ओल्डेस्ट फील्ड में है, दिगबोई जो है कंट्री की ओल्डेस्ट ऑयल फील्ड जो है वो आसाम में मिल जाएगी आपको, ठीक। उसके अलावा क्या है, उसके अलावा besides oil, uh, resources are also fi-, uh, found in offshore areas near Mumbai coast, Mumbai high जो है, मुंबई हाई बेसिन वगैरह, तो यहाँ पे भी आपको ऑयल रिसोर्सेज मिल जाते हैं। So these are some of the regions where in, uh, where minerals occur in spo-, sporadic, ठीक है। स्पोरेडिक मतलब क्या होता है कि चुटपुट चुटपुट में, क्लियर हुआ, ऐसे फैले हुए एक जगह कंसंट्रेटेड नहीं है। So this was all about the distribution of minerals in India. अब हम क्या करेंगे, अब हम नेक्स्ट वीडियो से उठाते हैं एक एक Mineral को, फेरस को उठाएंगे और इस तरह से एक एक करके सारे, सारे मिनरल्स जो है, जैसे आयरन है, मैंगनीज है, उन्हें समझते चलेंगे, ठीक है, बड़ी कैटेगरीज में। Uh, I hope you enjoyed it, आपको यहां तक चीज समझ में आई है। अभी के लिए stay connected, keep learning, signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.